The live TV, sach sabse age.
नमस्कार, मैं हूं रंजीत झा और आप देख रहे हैं the live TV. Live TV के तमाम दर्शकों को हैप्पी न्यू ईयर। आइए खबर में चलते हैं। इजराइल और गाजा की जंग रुकी नहीं है। 2024 में भी वहां युद्ध जस के तस हालात में बने हुए हैं और इस बार हैप्पी न्यू ईयर इजराइल का खराब हो गया है। नव वर्ष पर इजराइल दहल उठा है, जल उठा है, क्योंकि गाजा की तरफ से हमास ने ऐसा हमला इजराइल पर नए साल पर किया है कि नेतन्याहू की नींद उड़ गई और इजराइल के तेल अवीव में तबाही मच गई है। जरा अपने स्क्रीन पर यह विजुअल देखिए, ये आग की लपटें जो वहां उठ रही हैं, ये हमास की तरफ से दागे गए मिसाइल का असर है। मिसाइल रॉकेट अटैक इस कदर हुआ है कि इजराइल नए साल का जश्न भी नहीं मना सका, क्योंकि वहां पर तबाही मच गई है। जिस तरीके से 7 अक्टूबर को हमास के लड़ाकों ने इजराइल के कई इलाकों को दहला रखा था, ठीक अब वही स्थिति नए साल के पहले दिन पर भी देखने को मिली है और कई घर धू धू कर जलते दिख रहे हैं, क्योंकि हमास के लड़ाकों ने तेल अवीव को टारगेट किया है। पूरे के पूरे शहर में तबाही और बर्बादी के मंजर देखे जा रहे हैं। इस वीडियो में ना सिर्फ आग की लपटें, ना सिर्फ काले धुएं की गुबार है, बल्कि भागती पुलिस भी और दमकल गाड़ियों के सायरन की आवाज भी इसमें सुनी जा रही है। जरा आप भी सुनिए। तो देखा आपने, यहां साइलेंस सर्च नाम के ट्विटर हैंडल पर लिखा भी गया है, Tel Aviv under attack by Hamas, city in flames, यानी आग की लपटों में शहर, हमास ने तेल अवीव पर किया ऐसा हमला। इस वीडियो में साफ तौर पर देखा जा रहा है कि कैसे कई घर, गाड़ियां धू धू कर जलने लगी हैं। हम आपको इस संबंध में कुछ ट्वीट और दिखाते हैं जो कि मैप के सहारे भी बताने की कोशिश की गई है कि हुआ क्या है। आर्या ने यह जानकारी दी है कि सिर्फ तेल अवीव का क्षेत्र नहीं, इजराइल में इजराइल के कई इलाकों को टारगेट किया गया है। यह मैप आप अपने स्क्रीन पर देखिए, इसमें जितने भी मार्क्ड पॉइंट आपको नजर आ रहे हैं उन हर जगह पर कहा जा रहा है कि हमला हुआ है। वहां वहां हमास के लड़ाकों ने हैप्पी न्यू ईयर इजराइल का खराब किया है। हैप्पी न्यू ईयर मनाने की खुशी जो होती है ना, वो दुनिया के उन देशों में पूछिए जहां पर शांति है, जहां पर जंग के हालात नहीं है। लेकिन जहां पर युद्ध चल रहे हैं वहां किस बात का नया साल। वह तो 2023 के दो स्वप्न से 2024 में भी गुजरेंगे। युद्ध अगर खत्म भी हो जाए तब भी वो बर्बादी के मंजर दिन रात अपने सपनों में देखेंगे, क्योंकि युद्ध किसी का समाधान नहीं करता। और जो बातें गाजा में हमास के लड़ाके कह रहे हैं, फिलिस्तीन की जो मांग है वो अगर इजराइल मान ले तो यह जंग कब का थम जाता है।
लेकिन ऐसी स्थिति अभी दिखाई पड़ती नहीं है। युद्ध विराम के तमाम प्रयास विफल होते नजर आए। नए साल पर अगर इस तरीके से हमास ने अटैक किया है तो यह एक प्रतिकार भी है, पलटवार भी है। कैसा पलटवार है वो हम आपको बताते हैं, लेकिन पहले इस मैप को जरा गौर से देखिए कि कैसे अलग-अलग इलाके हैं। इस तरीके से यहाँ मार्क्ड पॉइंट हैं कि पता नहीं चल रहा कि कौन-कौन से क्षेत्र हैं, लेकिन इन हर जगहों पर हमास के लड़ाकों ने खूब तेल अवीव के क्षेत्रों पर और तेल अवीव के इर्द गिर्द के अलग-अलग क्षेत्रों पर टारगेट किया और मिसाइल रॉकेट दागे। ताबड़तोड़ हमले हुए हैं, जिससे नेतन्याहू और इजरायली डिफेंस फोर्स की हालत खराब हो गई है। यहां पर लिखा हुआ भी है, Hamas way of wishing a happy new year to Tel Aviv. ये हमास का अंदाज है कि वो तेल अवीव के लोगों को कैसे नए साल की मुबारकबाद देते हैं। अब देखिए, तेल अवीव में यह इजरायली प्रशासन का फिर से फेल्योर है, जो उनका इंटेलिजेंस एजेंसी है मोसाद, उसका फेल्योर है। उन्हें पता नहीं चलता कि यहां पर क्या हुआ है। अब देखिए, यह एक विजुअल है हमारे पास, इसमें आप देख सकते हैं आर्या ने ही शेयर किया है। इसमें दिखाया जा रहा है कि कैसे यहां पर अटैक हुआ है, सीसीटीवी फुटेज है और यहां पर लिखा जा रहा है कि यह सीसीटीवी फुटेज दिखाता है कि Hamas rocket barrage from the Gaza Strip at the Tel Aviv, यानी हमास का रॉकेट जो है तेल अवीव की तरफ कैसे बढ़ता चला गया और वहां धमाके पर धमाके कर रहा है। इस फुटेज में आप आसानी से देख सकते हैं। ये अचानक से जो आपको जगमगाती हुई चीजें दिखाई पड़ रही है वो उड़ता हुआ रॉकेट है जो तेल अवीव के लिए डायरेक्टेड है और वहां जाकर गिरते ही जो तबाही मची है वो आग की लपटों में आपने देखा भी है। तो यह बैक टू बैक जो हमले हुए हैं वो कहीं ना कहीं इजरायलियों को सोचने पर मजबूर कर देंगे कि हमास में आपने कितने मासूमों की जान ली है, छोटे-छोटे बच्चों को मार गिराया है। इक्कीस हजार से अधिक वहां गाजा के सिविलियंस की हत्या कर दी गई इजरायलियों के द्वारा। तो ऐसे में नए साल पर पलटवार तो होगा, और पलटवार की सबसे बड़ी वजह यह भी समझिए कि जब पूरी दुनिया क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहा था तब इजराइल की सेना ने रात के अंधेरे में हवाई हमले करके गाजा में फिर से कत्लेआम किया था। अस्सी से अधिक लोगों को मार गिराया था, जिसमें अधिकतर बच्चे थे, अधिकतर बच्चे थे। और ये इजराइल के सैनिकों को इस बात का होश कहां, वो समझ पाए कि वो इंसानियत को मार रहे हैं, वो हैवानियत पर उतर आए हैं। जंग लड़ने का तरीका होता है, जंग अगर लड़ना ही है तो जंग योद्धाओं के बीच होता है। अगर फिलिस्तीन की सेना से लड़ रहे हैं, हमास के लड़ाकों से लड़ रहे हैं, तो उनसे आप जंग लड़िए, ना कि निर्दोषों को और मासूमों को मारकर आप अपने आप को बहादुरी का तमगा दे दीजिए। इसे आतंकवादी कृत्य कहते हैं, आतंक फैलाना कहते हैं। अगर हमास को कोई आतंकवादी समूह कहता है तो उन्हें सौ बार सोचना होगा कि इजराइल ने जितने जघन्य अपराध किए दुनिया की नजरों में इजराइल जो है अब एक क्रूर देश बनता जा रहा है। गाजा का कसाई नेतन्याहू को कहा जा रहा है। तो वहां सोचना पड़ेगा कि इजराइल कितना बड़ा कसूरवार है और कितना बड़ा आतंकवाद का परिचायक भी है। उसने गाजा में निर्दोषों को मारकर आतंकवाद का ही तो परिचय दिया है कि वो बस कुछ भी कर जाने के लिए बेताब होता है। आर्या ने एक ड्राइविंग करते हुए वीडियो फुटेज दिखाया है और ये बताने की कोशिश की है कि वहां पर अल-कसाम के रॉकेट्स जो हैं इजराइल को तबाह कर रहे हैं। लिखा हुआ भी है इस विजुअल को शेयर करते हुए कि an Al Qassam rocket directly hit an area near और inside Ben Gurion airport in Tel Aviv, another lovely happy new year present by Hamas. यहां कहा जा रहा है कि देखिए अल कसाम का जो एक रॉकेट है सीधे तौर पर उस एरिया को टारगेट किया जो तेल अवीव में पड़ता है, गुरियन एयरपोर्ट, और इस एयरपोर्ट के अंदर और बाहर दोनों तरफ हमले हुए हैं, जिससे उस एयरपोर्ट पर भी तबाही मची है। कुल मिलाकर यह बड़ी खबर है कि इजराइल और गाजा की जंग नए साल में आकर भी उसी स्तर पर चल ही रहा है। इसे रोकने के प्रयास तो किए जा रहे हैं। पता चला है कि अमेरिकी विदेश मंत्री जो ब्लिंकन है उन्होंने पूरी तैयारी की है और वो अरब देशों से मुलाकात करने के लिए निकलने वाले हैं। खास करके सऊदी अरबिया से और ईरान से वो बात करेंगे। सऊदी अरबिया के एक अधिकारी तेहरान में बैठकर बातचीत के दौर को आगे कर रहे हैं ताकि फिलिस्तीन के फ्यूचर पर चर्चा की जा सके। ऐसे भी खबर थी कि अगर इजराइल जंग रोक देता है तो बर्बाद गजा के देखरेख का जिम्मा कौन उठाएगा, ये फिलिस्तीन को कौन चलाएगा, सही दिशा में ले जाएगा, विकास की राह पर ले जाएगा। तो पता चला कि तमाम मुस्लिम देश हाथ बढ़ाने के लिए तैयार हैं। ईरान हो या सऊदी अरबिया हो या यूएई हो, इन तीनों में से कोई भी इसे अपने कंट्रोल में लेकर फिर से व्यवस्थित करने की कोशिश करेगा। लेकिन इससे पहले जरूरी है कि युद्ध विराम के हालात हो और इजराइल जो है अपनी हरकतों से बाजाए, आतंकवादी कृत्य से बाजाए, ताकि जो सुरक्षा परिषद में बार बार युद्ध विराम के लिए वोट पड़ता है उसमें इजराइल माने कि हाँ हम युद्ध विराम कर देंगे, नहीं तो इसके अलावा कोई विकल्प है नहीं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आप सभी का हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
The live TV, sach sabse age.